साथियों नमस्कार, मैं राम प्रताप सिंह कुशवाहा। हमारे चैनल Gyan And knowledge के प्रोग्राम manthan में आप सबका स्वागत है, अभिनंदन है, वेलकम, सुस्वागतम। आज आप वास्तव में पर चर्चा जो सुनना चाहेंगे वो यही सुनना चाहेंगे कि अयोध्या में हार जीत किस तरह से हुई, क्या कारण है, कौन जीता और कौन हारा। वास्तव में ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है और इसके बड़े दूरगामी परिणाम भी होंगे। भारत की राजनीति में एक परिवर्तन भी आएगा। तो आज चलिए इसी पर चर्चा होगी और साथ में अन्य जो देश में भी हार जीत का दृष्टिकोण हुआ है उस पर भी पर चर्चा होगी। जो भी हमारे पास संचित साक्ष्य हैं हम उनके आधार पर आज वार्ता करेंगे। आनंद से पूरा ब्लॉग जरूर सुन लीजिए, बहुत ही प्रेरणादायक होगा, बहुत मोटिवेशनल और बिल्कुल तथ्यात्मक होगा। नई चीज़ आपको पढ़ने को सुनने को मिलेगी। साथियों, लोकसभा चुनाव की ये 18वीं प्रक्रिया थी, मतलब 18 दिन महाभारत युद्ध चला और सही रूप से 18 दिन ही ये भारत का महायुद्ध क्या, ये एक तरह से लोकतंत्र का विश्व युद्ध है जो अहिंसा से लड़ा जा रहा है। और आज भारत का कोई चैनल ऐसा नहीं है, राष्ट्रीय समाचार, विश्व का समाचार, जिसकी भारत के लोकतंत्र की समीक्षा ना हो रही हो, और उसमें भी अयोध्या सीट की। हमारे भी कई शुभचिंतक हैं जिनका फ़ोन हमारे पास आया, क्योंकि अयोध्या में श्री रामलला जी के ऊपर व राजनीतिक स्थितियों के ऊपर पूर्व में कई हमने ब्लॉग बनाए थे जिनकी काफ़ी प्रशंसा हुई। तो अब जब प्रशंसक बढ़ जाते हैं तो वो प्रश्न भी करते हैं समय के अनुसार, जिनको सामयिक घटनाक्रम कहते हैं। तो आज उनका प्रश्न है कि अयोध्या में विशेष रूप से भाई यही कहा जाता है कि एक नारा था कि जो राम जी को लाए हैं हम उनको ही जिताएँगे, और हो रहा है इसके विपरीत। तो हमारे जो शुभचिंतक हैं वो जानते हैं कि पुलिस सेवा के दौरान मैं काफ़ी लंबे समय तक अयोध्या, फैजाबाद और सीमावर्ती सुल्तानपुर जनपद, अमेठी आदि सभी जगह उस पूरे मंडल में रहा हूँ। तो मंडल वाले स्तर के लोग मंडल की बात पूछ रहे हैं और ज़िले के स्तर वाले लोग ज़िले के स्तर की बात पूछ रहे हैं और प्रांत के स्तर के लोग प्रांत वाली बात पूछ रहे हैं और देश के स्तर वाले लोग देश के स्तर की बात पूछ रहे हैं और कुछ जो बाहरी विदेशों में भी हमारे परिचित रहते हैं वो विदेश से भी पूछ रहे हैं।
तो चलिए भाई, क्योंकि अब चैनल है और चैनल का नाम ज्ञान एंड knowledge है तो भाई कुछ ना कुछ समीक्षा तो करना ही है। और तो समीक्षा पहले सुनने से पहले पहले श्री कबीर दास जी को सुन लीजिए, क्योंकि किसी को बुरी लग सकती है, किसी को अच्छी लग सकती है, इसलिए हम कबीर दास जी को ढाल बना देते हैं। कबीरा खड़ा बाजार में सबकी मांगे खैर, ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर। अच्छा, पुलिस में जो सब इंस्पेक्टर इंस्पेक्टर वाला पद है, इसका मूल कार्य इन्वेस्टिगेशन है, विवेचना करना। तो भाई हम 84 में भर्ती हो गए थे पुलिस विभाग में, 2021 में जनपद सुल्तानपुर से रिटायर हुए। तो भाई सीधा संबंध जहाँ से आदमी रिटायर होता है उसी जनपद से रहता है, तो अवध जनपद, अवध क्षेत्र से हमारा वास्ता रिटायरमेंट के बाद भी है। तो कुछ ना कुछ जिज्ञासा तो रहती ही है। और मैंने राम जी के उस पंडाल में भी ढाई दिन ड्यूटी भी दी है, गर्भगृह के अंदर भगवान के समीप। तो इसलिए लोग बाग आशा रखते हैं। तो चलिए आज समीक्षा करते हैं अयोध्या में हार और जीत के कारणों की। सबको बधाई, जो जीता उसको बहुत बहुत बधाई, जो हारा वो भविष्य में अपनी तैयारी करे। और क्या, ये तो लोकतंत्र है, इसमें तो समय चक्र की तरह पहिया चलता रही रहता है, पहिया कभी ऊपर जाता है कभी नीचे आता है, यही यूनिवर्सल ट्रुथ है। तो चलिए समीक्षा होगी। देखिए, मैंने पहले ही कहा कि ये 18वीं संसदीय चुनाव था और 18 दिन ही महाभारत युद्ध चला और 18 ही गीता के अध्याय हैं, जिसमें गीता में क्या है, एक व्यक्ति ईश्वर के पास तक कैसे पहुंचता है, पहुंच सकता है, ये है गीता का असली रहस्य कि एक साधारण व्यक्ति भी क्या करे कि वो ईश्वर की प्राप्ति कर ले। ये बात बताई गई है गीता में। तो निसंदेह इस संसदीय चुनाव के जो परिणाम हैं वो बहुत दूरगामी तो होना ही है, इसमें क्या दो राय है, और ये समस्त विश्व को प्रभावित करने वाले हैं। और देखिए कर ही रहे हैं कि जो पार्टी हारी वो खुश हैं और जो पार्टी जीती वो पूरे स्वाभिमान के साथ खड़ी नहीं हो पा रही है। कैसी विडंबना है। शायद ईश्वर की यही लीला हो, क्योंकि ईश्वर ने पावन गीता में इस बात को कहा है, हे मनुष्यों तुम लोग निमित्त मात्र हो और इससे ज़्यादा अपनी औकात मत मानो। और दूसरा सबसे पहला कारण आपको बता दें, भगवान प्रभु श्री राम जी ने को थोड़ी देर के लिए आप साकार व्यक्ति मान लें।
दशरथ नंदन जो इसमें मौजूद हैं, मतलब उनको एक विग्रह न मान के उनको एक साकार व्यक्ति माने तो आप समझ जाएँगे अच्छी तरह से। जो भाई उन्होंने कहा कि हम राजनीति से ऊपर हैं, हमको राजनीति में नहीं पड़ना, मानवों की कि स्वार्थ में, अस्वार्थ में, निस्वार्थ में हमारे नाम को घसीटा जाए। प्रभु ने कहा कि इस उससे हमको दूर रखा जाए। सबसे पहला संदेश तो पूरी दुनिया के लिए ये है कि ईश्वर को राजनीति से दूर रखो। वो वास्तव में श्रद्धा, विश्वास और अविरल रूप से वो भाई राजा ही हैं इस ब्रह्मांड के। तो राजा तो भाई राजा ही होते हैं, उनको किसी राजनीतिक पार्टी में नहीं पड़ना चाहिए। जिस तरह से वर्तमान समय में इंग्लैंड में जो नाम का राजा है, इंग्लैंड में देखिए दुनिया में राजा ख़त्म हो गए, लेकिन इंग्लैंड में राजशाही और किंगशाही आज भी है। अब यही देख लो कथनी और करनी में कितना अंतर होता है दुनियादारी में। वही कथनी और करनी, कथनी में अंतर इस अयोध्या जी की संसदीय सीट में भी दिखाई पड़ेगा। अभी मैं आपको बारी-बारी से सब सही कारण यथार्थ रूप से बताएँगे और इतना गहन चिंतन और मनन और विश्लेषण शायद ही आपको किसी चैनल में मिले। और मैं मूल इकाई से बताऊंगा कि वास्तव में हार जीत के मुख्य कारण क्या-क्या रहे और उनका प्रभाव आप देश की जो अन्य सीटें हैं उन पे भी समायोजित कर सकते हैं, उनसे मूल्यांकन कर सकते हैं अन्य सीटों का भी, ये भी हम आपको बताएंगे। तो एक तो हमने आपको ये बात बताई कि प्रभु श्री राम जी ने अपने आप को दूर रखा, क्योंकि अगर वो सीट जीत जाती तो वास्तव में जो विरोधी लोग हैं, जो विपक्षी हैं, वो भगवान को भी हार जीत में शामिल कर लेते कि राम जी की वजह से ये जीत हो गई। और देखिए राम जी की माया देखिए कि यहाँ तो सीट हरा हरा दी उस पार्टी को, राष्ट्रीय भारतीय जनता पार्टी को सीट यहाँ हरा दी, लेकिन देश की सीट उनको दे दी। देखिए कैसी विडंबना है। मतलब सेवा जो भगवान ने ली भारतीय जनता पार्टी से, तो उसकी मेवा उन्होंने ईमानदारी से दे दी कि भाई राष्ट्र का प्रधान सेवक भारतीय जनता पार्टी का जो लीडर है वो बनेंगे भाई श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी साहब बनेंगे भाई भारत के प्रधानमंत्री।
अच्छा, और वहीं दूसरी तरफ देखिए कि जो दूसरी विपक्ष की पार्टी है वो दर्शन करने तो आज तक गई नहीं, कोई वहाँ का बड़ा प्रतिनिधि तो गया नहीं दर्शन करने कि राम जी के, रामलला जी के दर्शन करने जाए, तो उनको विमुख कर दिया। किसकी? देश की बागडोर से। ये भी आप प्रभु श्री रामलला जी की लीला देखिए। देखिए, हमने पंडाल में ड्यूटी दी है, दो ही दिन दी है बड़ी मुश्किल से, लेकिन हमने कुछ उनकी लीला का अनुभव किया, वही मैं बता ही देता हूँ। मन तो करता है कि मत बताओ किसी को, लेकिन फिर ये कर देता हूँ संकल्पता। हाँ, तो देखिए, एक तो ये कि राम जी ने कोई ये कहे कि हमने स्थापित करा दिया या हम लाए, तो भगवान श्री राम लला जी स्वयं ही अपने विराजमान हुए हैं 22 तारीख को। ये बात भी सही है। 22 जनवरी 2024 को वो अपनी लीलाएं करके स्वयं हाजिर हुए, सुप्रीम कोर्ट का निर्णय अपने पक्ष में करवाया, देश का माहौल अपने पक्ष में कराया, और एक भी बूंद खून पूरी दुनिया में उनके नाम से जब नहीं बहा तब वो विराजमान हो गए। तो एक तो भाई ये आप निष्कर्ष ले लीजिए। अब दूसरा जो सबसे बड़ी बात है कि श्री लल्लू सिंह साहब बहुत ही सरल व्यक्ति हैं, बहुत अच्छे, ईमानदार, कर्मठ, इतने सरल कि बेचारे स्कूटर में संसद हो जाने, संसद मतलब होने के बाद वो, क्योंकि मैं वहाँ कोतवाली में भी रहा हूँ और व्यक्तिगत राजनीतिक लोगों से वास्ता पड़ता है, तो माननीय श्री लल्लू सिंह साहब से भी मेरा वास्ता पड़ा, मेरा अवधेश साहब से भी वास्ता पड़ा, जो अवधेश प्रसाद साहब जीते हैं उनसे भी मेरा वास्ता हुआ, वो भी अच्छे व्यक्ति हैं, ऐसी कोई दुराय नहीं है। लेकिन लल्लू साहब, लल्लू सिंह साहब की तो जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है, जितनी कम की जाए। भाई हम तो थोड़े से दुखी इस बात से हैं कि उनको आखिरी बार ये गरिमामय पद मिलना चाहिए था। खैर, प्रभु राम जी की मर्जी है कि उन्होंने दशरथ जी को अवधेश भी कहते थे कि, और वो कहिए तो आपको हम सुनाएं, आप लोग तो हो सकता है भाई आप नए पढ़े लिखे हो, इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़े हो, तो आप नहीं जान पाते होगे कि कवितावली में एक बहुत सुंदर जो है वो तुलसीदास जी ने दो लाइन लिखी हैं, अभी मैं आपको बताता हूँ। अवधेश के बालक चार सदा तुलसी मन मंदिर में बहरे। फिर से सुन लीजिए, कविता वाली सुन लीजिए, क्योंकि अब भाई इसलिए और ज़रा दोबारा सुन लीजिए, क्योंकि भाई जो जीते हैं उनकी पार्टी के सदस्य, अब तो खैर उन्हें निकाल दिया गया है, माननीय श्री स्वामी प्रसाद जी, अभी तक तो वो रामचरितमानस को गाली देते हैं और अपमान करते हैं। अब अगर उन्हें कविता वाली की ये चौपाई मालूम पड़ जाएगी तो कहो फिर अपमान करने लगे, कविता वाली कवि जलाने लगे, तो बड़ी चिंता होती है कि भाई सुनाए कि ना सुनाए, लेकिन सुन लो फिर भी। अवधेश के बालक चार सदा तुलसी मन मंदिर में बहरें। इसलिए हो सकता है कि दशरथ जी को भी अवधेश कहते थे तुलसीदास जी, तो हो सकता है कि अवधेश का सम्मान रख दिया हो रामलला जी ने, उनकी लीला तो वही जाने।
लेकिन दर्शन नहीं किए पार्टी वालों ने तो बड़े मायूस होंगे और उनका भी स्वाभिमान नहीं रहा। हाँ देखिए, हम बहुत क्रमगत वो करेंगे, बहुत अच्छी तरह सुनिए हर चीज़ को। हाँ हमें किसी से लाग लपट नहीं है भैया। हाँ जो सत्य है वो सत्य है, यथार्थ बोलो। अब देखिए 22 तारीख को प्रभु श्री रामलला जी विराजमान हुए, सत्य बात है, बहुत अच्छी तरह से हुए और शुभ मुहूर्त में हुए, उसमें कोई प्रश्न चिन्ह नहीं है, कोई विवाद नहीं है। लेकिन उसके पहले हमने एक वीडियो बनाए थे करीब 22 तारीख से पहले, एक हफ्ते पहले, और हमने आगाह किया था श्री राम मंदिर कमेटी वालों को, सभी लोगों को, हमने लेटर भी लिखे थे उनको, इसलिए नहीं लेटर हमने लिखे थे क्योंकि आज चूंकि पर्यावरण दिवस है, विश्व पर्यावरण दिवस, तो मैंने श्री राम जन्मभूमि में कुछ पौधे लगाने का, जिनका वन गमन में प्रभु श्री राम लला जी, राम जी से सम, मतलब सीधा उनसे वास्ता पड़ा था उन पेड़ों का, और उन पेड़ों के नीचे भगवान ने अपने कुछ क्षण बिताए थे। जैसे माता सीता जी ने अशोक वाटिका में और अशोक वृक्ष के नीचे सबसे पहले भगवान प्रभु राम जी ने विश्राम किया था आदि। इसी तरह से पीपल और बरगद और आ, को, आ, कौन सा वो और भी कई कंदमूल फल, इनका लगाने का हमने अनुरोध किया था सचिव साहब से और अध्यक्ष साहब से। खैर हमारी बात को नहीं सुना गया और न ही माना गया। कोई बात नहीं, अच्छी बात है, समय सबका आएगा, हमारा भी कभी समय आएगा तो हो सकता है एक आधा पौधा हम वहाँ लगाएंगे, क्योंकि हमारी भाई संस्था भी है Ram Raksha foundation trust triple nine Lucknow, जो पेड़ पौधे लगाने का काम करती है और जगह जगह हर चौराहे पे और धार्मिक स्थानों में लगाती है। तो कभी मौका अगर लग जाएगा, परमिशन विधि अनुसार प्राप्त हो जाएगी, तो मैं पौधा श्री राम जन्मभूमि परिसर में लगाऊंगा। खैर चलिए, अब मैंने वो लगाया था और मैंने ये आगाह किया था, सरकार को भी आगाह किया था कि जो 250 गांव हैं क्षत्रियों के, जिन्होंने करीब 400 साल से त्याग किया है, और रानी राजा भीटी, भीटी को विशेष रूप से हमने कहा था, और वहाँ की रानी साहिबा सबसे पहले 1528 में युद्ध करते हुए वो अमर गति को प्राप्त हुई थी। मुझे हिंदू मुस्लिम से कोई मतलब नहीं है, आक्रांता कोई भी हो सकता है। सबसे पहला भारत में यूनानी आक्रांता आया था सिकंदर, कोई भी हो सकता है, वो तो समय की बात है। तो जो युद्ध हुआ था भाई, सत्य और असत्य पे युद्ध होता है, तो सत्य कौन था? वो सत्य हमेशा सत्य ही रहेगा, और जो असत्य है वो हमेशा खलनायक रहेगा। तो जो युद्ध हुआ था उसमें राजा भीटी और रानी भीटी साहिबा सबसे पहली महिला सही मतलब शहीद वीर गति को पाई थी। हमने अनुरोध किया था कमेटी वालों से कि उनके परिवार के एक एक सदस्य को अवश्य बुला लिया जाए और सम्मान समारोह में शामिल किया जाए। खैर वो भी नज़रअंदाज किया गया, ना तो वहाँ से कोई किसी को बुलाया गया, ना वहाँ किसी को बुलाया गया, और ना ही उन क्षत्रिय परिवार लोगों को सम्मान दिया गया। बस समझ लीजिए आपकी वहीं से अयोध्या की हारने की भूमिका तैयार हो गई थी, एक चीज़। और अब अब तीसरा पॉइंट जो सबसे इम्पोर्टेंट है कि श्री राम जन्मभूमि ट्रस्ट परिसर में एक भी क्षत्रिय राजपूत सिंह जो श्री राम लला जी के वंशज कहलाते हैं, वो चाहे गलत कहलाते हैं या सही कहलाते हैं, अच्छे हैं या बुरे हैं, पाखंडी हैं या आडंबरी हैं, वो हैं तो इस देश में आज की तारीख में। कह नहीं सकते कि आप नहीं कह सकते, क्योंकि राजा जयपुर के राजघराने साहब ने पूरा चिट्ठा दिया है अपना कि हम उनकी 300 पीढ़ी भी हैं। और इसी तरह से और जो क्षेत्रीय आसपास के राजपूत लोग हैं उन्होंने भी कहा है, और वो तो मानते ही हैं उनको, अपना बेटे के समान मानते हैं भगवान को। वहाँ आप घुसिए तो अयोध्या क्षेत्र में, अवध क्षेत्र में, वो राम जी को भगवान नहीं मानते, वो आज भी बेटा मानते हैं भाई। अरे वहाँ ससुराल जहाँ मणि पर्वत, जहाँ पर सोना चांदी सब आया था जनक जी का, और ये बगल के जो गांव हैं जहाँ पर जनक जी का वो डेरा डला था, वो पूरा उनके रिश्ते बड़े वैसे हैं, आप घुस के तो देखिए, तो वहाँ तो उस तरह का बोध है। और आपने, आप सबने मिलके उनका अपमान किया है। वो अपमान का संदेश पूरे देश में गया है, विश्व तक, विदेश में जो राजपूत लोग हैं उनने अपना अनादर माना है। मेरी तो कई कनाडा में जो क्षत्रिय लोग हैं उनसे संपर्क हुआ और उन्होंने अनुरोध किया कि उस कमेटी में शामिल किया जाए हमको, और आज तक, आज की तारीख तक नहीं किया गया। अगर यही हाल रहा तो भविष्य भी खराब हो जाएगा। और इसी का कारण ये है, वो 250 गांव की रिश्तेदारियां पूरे बाराबंकी में, सुल्तानपुर में, अमेठी में और आसपास गोंडा में सब जगह हैं। वो तो गोंडा में उनको ब्रजभूषण सिंह जी के लड़के को टिकट मिल गया, वरना वो उधर भी साफ हो जाता, पूरा मोर्चा साफ हो जाता। हाँ भाई, आप क्षेत्रीय लोगों का अगर अपमान करोगे और वो जो भगवान के लिए समर्पित हैं और उनको सम्मान नहीं मिलेगा तो तो फिर भाई वारी वाह वाह, आपने कमेटी बना ली और पंद्रह लोग अपने रख लिए हैं, और वो बेचारे जो है मरे लड़े कटे और मतलब पूरा बाहर के लोगों को शरण दी, खाना खिलाया, कार सेवा कराई और उनको कोई प्रतिफल ही नहीं मिला। तो ये तो भाई बीज बो दिया गया बाईस जन बाईस जनवरी को। इसको अगर सुधार नहीं किया गया तो बहुत दयनीय स्थिति रहेगी यहाँ पर। हाँ, अब अपना अपना समझ लो भाई। हाँ। पांचवा कारण उठा गुजरात से। पांचवा कारण, सांसद हैं श्री रूपाला जी। यद्यपि उन्होंने तो अपना रूप बना लिया, वो तो जीत गए साहब, लेकिन उन्होंने कम से कम 50 सीटों का नुकसान किया। और आपको एक बात और बता दें, एक तारीख को हमने अपने चैनल से एग्जिट पोल किया था सभी पार्टियों का, और एग्जिट पोल में मैंने करेक्ट भारतीय जनता पार्टी के समूह रूप से 300 बताए थे सदस्य कि 300 सदस्य जीतेंगे। तो देखिए नियर अबाउट 300 ही निकले। अब आप ये देख लीजिएगा कि हमारे चैनल का जो सटीक विश्लेषण हुआ वो कितना सटीक हुआ। और बकाया में मैंने क्या लिखा था उसमें कि अन्य हाँ तो वो भी बिल्कुल सटीक निकला। तो ये ऑब्जर्वेशन सही है और हमने इसके लिए एक अलग ब्लॉग भी बनाया था और आगाह भी किया था कि संभालो भाई, नहीं तो छत्री लोग नाराज़ हो गए हैं। और देखिए फ़र्स्ट राउंड और सेकंड राउंड लोकसभा का जो चुनाव हुआ उसमें उत्तर प्रदेश के पश्चिम की सीटें हुई और वो पश्चिम की सीटें जो हर बार बीजेपी जीतते थी और वो इस बार निकल गई उनके हाथ से। हाँ वो तो मथुरा वथुरा बच ही गई, मथुरा आगरा बिल्कुल थोड़ी थोड़ी बच गई, वरना वो भी साफ हो जाती। और इसका एन कैन के कारण असर पूरे भारत में पड़ा, वो अयोध्या में सबसे ज़्यादा पड़ गया। देखिए अभी तक के तो जो विषय आपने सुने वो बहुत ही गंभीर सुने। अब हम वो सुना रहे हैं जो लौकिक है, मतलब स्थानीय स्तर के, वो भी आप सुन लीजिए। देखिए हनुमान जी के कोतवाल कौन है और हनुमान जी के राजा कौन है, ये आप जान लें। हनुमान जी के राजा श्री राम जी नहीं है, वो तो राम लला ही हैं, इसीलिए पाँच वर्ष के ही उनका व्यंगम विग्रह बना है। हमने कई विचारकों से पूछा है कि श्री राम लला जी की मूर्ति पाँच वर्ष की ही क्यों रखी गई स्वरूप में, तो इसका अभी तक किसी ने हमें सटीक उत्तर नहीं दिया। आप अगर सुन रहे हो तो आप हमें बताइएगा। खैर वो तो रामलला ही है। हनुमान जी महाराज सारी व्यवस्था देखते हैं। तो एक बार हमने हनुमान सीरियल देखा, तो सीरियल में हनुमान जी बच्चे थे, तो उन्होंने ये मतलब अपनी माँ से ये कहा या उनकी माँ ने शिक्षा दी कि जो बिगर कर्म किए जिसको अन्न प्राप्त होता है या धन प्राप्त होता है वो धन अपयश में जाता है। बात समझिए आप हमारी कि जो धन बिगर कर्म किए किसी भी व्यक्ति को कहीं से भी प्राप्त हो, जैसे अगर किसी कहीं रिश्वत का पैसा मिल जाए, कहीं डकैती के हिस्से का पैसा मिल जाए, कहीं भ्रष्टाचारी ठेकेदारी में पैसा मिल जाए, तो वो अपयश में जाएगा पैसा, वो कभी यश में खर्च नहीं होगा ऐसा पैसा। ये नोट कर लो आप, हम नहीं कह रहे हैं, हनुमान जी महाराज ने किया है। तो देखिए सबसे बड़ा हार का कारण अब ढूंढ लीजिए आप, भारतीय जनता पार्टी ने अन्योदय योजना बन चलाई है जब से कोरोना के बाद से, कि हम दो हज़ार उनतीस तक गरीबों को और असहाय लोगों को अन्न देंगे। बिल्कुल आप दीजिए, लेकिन हनुमान जी ने जो कहा है वो भी तो सत्य है कि अगर वो वो जो दिया है आप देते हो तो वो राशन वाली दुकान में पहुँचता है। हमारी स्थानीय के बहुत बड़े गुप्तचर लोगों से बातचीत हुई, सीक्रेट, गुप्तचर का नाम नहीं बताया जा सकता मुखबिर में, और हम तो पुलिस की नौकरी में रहे तो मुखबिर का नाम हम नहीं बता सकते। मुखबिर ने हमें ये बताया है, और मुखबिर की बात पे विश्वास करना ही पड़ता है, पूरा पुलिस तंत्र मुखबिर की सूचना पर चलता है, और पूरी अदालत, माननीय अदालतें भी पुलिस वाले से ये नहीं पूछती कि तुम्हारा मुखबिर कहाँ है, लाओ हमारे सामने दिखाओ। आज तक किसी अदालत ने नहीं पूछा, न लोअर अदालत ने, न भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने, किसी ने नहीं पूछा। भाई कितनी बड़ी बात हमने देखो इसीलिए कह रहे हैं हमारे चैनल चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और भाई सब्सक्राइब आप लोग करते नहीं, सुनते बहुत हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। अरे सब्सक्राइब कर लो, ऐसी जानकारी कहीं नहीं मिला करेगी आपको। अच्छा, तो मुखबिर हमारे खास ने बताया कि साहब जो क्षेत्र में राशन की दुकानें हैं, जहाँ सस्ता गल्ला आजकल मिल रहा है, सरकार के द्वारा खूब दिया जा रहा है, वो सत्य बात तो यह है कि वो इधर से लिया जा रहा है। कितना खाएगा आदमी, जरा अनुमान करो, किसी विशेषज्ञ से पूछो कि जितना सरकार गल्ला दे रही क्या इतना महीने में आदमी खा लेता है? जरा समीक्षा करो आप। वो गल्ला फिर से जो है वहीं के वहीं बिकता रहता है, रूटीन है। ये गुप्तचर ने बताया है। आ, कल के दिन कोई हमसे पूछ रहे बता देना भैया, हाँ हमारे मोबाइल फोन कोई गुप्तचर मान लेना। अच्छा, फिर उसने कहा कि राशन की दुकानों में सबसे ज़्यादा मतदाता इकट्ठे हो रहे हैं आजकल। इतने मतदाता ना तो थाने में हो रहे हैं, ना तहसील में हो रहे हैं, ना अस्पतालों में हो रहे हैं, ना अन्य किसी जगह हो रहे हैं, बुलाए जा नहीं सकते। मीटिंग इतनी गर्मी पड़ रही है कि मीटिंगों में नहीं आ रहे हैं लोग आजकल। नेताजी लोग खुद जा रहे हैं। तो नेताजी लोग आजकल राशन की दुकानों में गए प्लानिंग करके, और वहाँ पर मतदाताओं को भाई वहाँ तीन तीन बार राशन बिकता है, और वहीं सारी राजनीतिक घटचक्र चालू हुए। और वहीं ये बात भी उड़ा दी गई कि संविधान में परिवर्तन होगा। परिवर्तन परिवर्तन मतलब देखिए अभी तक उन्हें बेचारों को कौन बताए गांव वालों को 127 परिवर्तन हुए अभी तक भारत के संविधान में, जिसमें 100 परिवर्तन तो एक ही पार्टी ने किए, राष्ट्रीय दल ने, और 27 अन्य जो पार्टियां हुई हैं बीच में, अटल बिहारी जी बने, मोरारजी देसाई साहब बने, और कई लोग बने, मतलब जो भारत के प्रधान श्री चंद्रशेखर जी बने, विश्वनाथ श्री विश्वनाथ प्रताप सिंह जी बने, सबने परिवर्तन अपने अपने समय के हिसाब से किए हैं। अभी माननीय मोदी जी ने भी किए हैं। और अब जो है ये हो गया कि संविधान, ये संविधान बदलने की बात उन्हीं राशन की दुकानों पे हुई है, आप ये समझिए। और राशन लेने जा, जाने ही जाना पड़ता है। और सारी जो अब थाने और तहसील में ये राजनीतिक चक्र नहीं चले, ये सारी दु, उन्हीं दुकानों में बैठ के पूरी मंत्रणा हुई। अच्छा, और वर्तमान समय में माननीय आदित्यनाथ योगी साहब जो है मुख्यमंत्री जी हैं, जो बहुत तगड़ी स्क्रूटनी कराते हैं अपने अधिकारियों से कि कोई कालाबाजारी ना हो पाए, कोई वो ना हो पाए। तो जो राशन की दुकानों का मार्जिन था दुकानदारों का, क्योंकि वो तो मालामाल हो ही जाते हैं भाई, क्योंकि सरकार से उन्हें कमीशन भी मिलता है, मतलब जो भी कुल मिला के ये एक जनरल ओपिनियन है कि जो जिनको राशन की दुकान हो जाती है वो मालामाल हो जाते हैं, सेठ हो जाते हैं वो क्षेत्र के, मतलब वो फिर गिरवी गिरवी पैसा देने लगते हैं, ये करने लगते हैं, वो करने लगते हैं, इस तरह से। हाँ, कोई व्यक्तिगत ना ले भाई इसको। हाँ, कई अच्छे लोग भी हैं, ऐसा हम नहीं कह सकते, हाँ, लेकिन अधिकतर ऐसा सुना जाता है, आम जो चर्चा है, क्योंकि पुलिस में भी नौकरी रहे तो वहाँ भी ऐसा सुना जाता था, और मदद भी करते हैं वो, हाँ, पुलिस वुलिस की बहुत अच्छी मदद करते हैं, बहुत अच्छे, मतलब वो सहयोगी लोग होते हैं राशन वाले, ऐसा हमारी कोई व्यक्तिगत उनसे वो नहीं है।
लेकिन हम जो घटनाक्रम हुआ बता रहे हैं। फिर वहीं पर जो है ये हुआ कि देखो अब ये तुम्हें मोटा अन्न अन्न दे दिया गया, इतना मोटा बताओ बाजरा दिया जा रहा है, जुंडी दी जा रही है, इसका तुम क्या करोगे? सरकार तुम लोगों को पागल बना रही है। देखा? और जो वो थे राशन दुकान वाले, वो सरकार की सक्रियता के कारण कालाबाजारी नहीं कर पा रहे हैं। कालाबाजारी रुकी गई है उत्तर प्रदेश में, अपराध ही रुक गया है। अब अपराध रुकने से कई लोगों को परेशानी तो हो ही जाती ना। रास्ता चलते चैन खींच लो, कितनी अच्छी बात है, मोटरसाइकिल से कोई महिला जा रही हो तुरंत लपक के चैन खींच लो, मिल गए दो लाख रुपया। तो अब जिनकी चैन जो खींच रहे हैं और वो बेचारे चैन नहीं खींच पा रहे हैं, तो किसको सरकार को ही तो गाली देंगे ना, पुलिस वाले को गाली देंगे। इसलिए पुलिस वालों को सबसे ज़्यादा गाली मिलती है। हाँ, पुलिस वालों को सबसे ज़्यादा गाली मिलती है। अब ये जब हम रिटायर हुए ना, और अब हम पैजामा कुर्ता पहन के निकल जाते हैं, चौराहों पे खड़े हो जाते हैं, थोड़ा आनंद लेते हैं, तब हमें मालूम पड़ा, आँख खुली हमारी, अरे यार पुलिस वाले को कितनी गाली मिलती है, अरे राम राम चलना ही मुश्किल है, अब तो हम बाहर नहीं निकलते। हाँ, कितनी गाली यार मतलब हमारे भाइयों को मिलती है। और खैर चलो, ये तो कुछ हास्य विषय भी होना चाहिए। <laughs> कुछ जरूरी है, नहीं तो हमारा वीडियो कौन सुनेगा भाई, कौन हमें सब्सक्राइब करेगा। लेकिन अब जो बोलेंगे वो सत्य ही बोलेंगे, आनंद के साथ बोलेंगे। हाँ अच्छा, अब सबसे मूल बात सुन लो। अब फिर हम वही कह देंगे कि सीता जी ने, माता जी ने, सीता जी ने श्राप तो अयोध्या जी को दिए ही है, उससे अयोध्या बाहर नहीं है। अयोध्यावासी तो बिल्कुल ही बाहर नहीं है। अयोध्या में जो आदमी संपन्न आपको दिखाई दे, समझ लो वो अयोध्या का मूल नहीं है रहने वाला, या तो वो बिहार का है या और कहीं बाहर का है, वही संपन्न दिखाई देगा आपको। जाने ऐसी क्या बात है, ये हमने अयोध्या पोस्टिंग के दौरान देखी है। हाँ, तो अब लोग बाग कह रहे हैं कि विकास, सरकारें बड़ी बड़ी नारा देती हैं कि हमने इतना विकास कराया, अबे तो वोट मिल ही जाएगा। अरे भैया, अंधे व्यक्ति को भी ला दो तो अयोध्या में आज देख लेगा, इतनी रोशनी हो गई है पूरे सड़कों पे। तो भैया जब रोशनी हो जाएगी तो कुछ जो उल्लू चमगादड़ होते हैं उन्हें परेशानी भी तो होती है। आ, तो कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा परेशानी है उस रोशनी से। हाँ, उस रोशनी से बहुत परेशानी हो गई कई लोगों को कि ये, और एक विकास भ्रम टूट गया अब सरकार का कि विकास कराओ तो हमें वोट मिलेगा, विकास विकास कुछ नहीं। भारत, पूरे भारत का चुनावी रणक्षेत्र आप सर्वे कर लें, सिर्फ जातीयता पे चुनाव होता है भारत का, बस आप ये समझ लो। अभी तक हम इसके जातीयता का हमारा चैनल किसी भी तरह का पक्षधर नहीं है, लेकिन सत्य बात यह है, और ये बड़ा चिंता का विषय है, जातीयता और अब सांप्रदायिकता पर चुनाव हो रहे हैं भारत के, और ये बहुत चिंतनीय है। इसके बारे में उत्तरदायी जो लीडरशिप हैं, चाहे वो पक्ष के हों या विपक्ष के हों या किसी भी तरह के ना हों, अगर वो राजनीतिक रूप से भारत की राजनीति कर रहे हैं तो इसको और विश्व वाले मज़ा ले रहे हैं, दूसरे देशों वाले मज़ा लेते हैं, वो तो भारत को कमज़ोर ही देखना चाहते हैं। जब आप कमज़ोर होगे तभी आपका शोषण होगा, अगर आप कमज़ोर नहीं होगे तो कोई आपका शोषण नहीं कर पाएगा। यही घर की व्यवस्था है, यही बाहर की व्यवस्था है और यही देश की व्यवस्था है। वो आपको कभी नहीं चाहते कि आप एक मजबूत राष्ट्र बने। कुल मिलाकर यह है। तो ये दो चीज़ें जो हमने बताई, जातीयता और ये सांप्रदायिकता, इस पे पूरे भारत का चुनाव इस बार हुआ है और ये एक चिंतनीय विषय है। इस पर जो भी उत्तरदायित्व लोग हों और जो जीते हों, इस बार नई संसद में बैठ के इस पे गहन मंत्रणा करें और भारत के वातावरण को, क्योंकि आज पर्यावरण दिवस है, विश्व पर्यावरण दिवस, तो आपको प्राकृतिक दृष्टि से भी भारत को सुंदर और सुसज्जित बनाना होगा। साथ में विचारधारा की शैली के आधार पर ही भारत को एक महान राष्ट्र बनाना होगा। विचारधारा से ही कोई भी देश महान बन सकता है और विचारधारा उच्चतम होना होगी। और अंत में तो हमें यही कहना पड़ेगा कि राम राज्य की अवधारणा से ही आपको चलना होगा। राम इसीलिए निर्विवाद रहते हैं। यदि भारतीय जनता पार्टी की सीट इस बार अयोध्या से निकल जाती तो भारत की राजनीति में उंगली उठाने वाले लोग हमेशा हमेशा के लिए उंगली उठाते। इसलिए प्रभु राम जी ने यहाँ पर अपने आप को अलग रखा है। और इस बार की भारत की जनता ने कई पक्ष और विपक्ष के लोग जो भारत की निर्वाचन व्यवस्था पर प्रश्न करते हैं, भारत की पुलिस व्यवस्था पर, विशेषकर उत्तर प्रदेश की पुलिस व्यवस्था पर जो उंगली उठाते हैं, उनको मुंह तोड़ जवाब दिया है, खींच के चाटा मारा है, लाल पड़ गया है चाटा। अब ना ईवीएम के बात सुनाई पड़ रही है, अब जीत गए तो अब ना ईवीएम की बात सुनाई पड़ रही है और ना ही अब कोई अव्यवस्था दिखाई दे रही है पूरे देश में। और नहीं तो पहले कितना भ्रम फैलाते हैं। ऐसा भ्रम जीतने के लिए मत फैलाइए। हे राजनीतिक महानुभावों, इस देश को अभी बहुत शिक्षित करने की ज़रूरत है। सारे लोगों को शिक्षित बनाइए, अच्छे विचारवान बनाइए, नहीं तो भस्मासुर की कहानी तो आपने सुनी ही होगी। आप ही भस्म होंगे, कोई दूसरा नहीं आएगा भस्म होने के लिए। हाँ, आप धोखे मत रहिए, आप भस्म होंगे, कोई नहीं होगा भस्म। भस्मासुर की कहानी इसीलिए भारतीय प्राचीन ग्रंथों में सुनाई जाती है। हाँ हाँ हाँ, तो ये भाई उदाहरण है। तो चलिए आज की परिचर्चा तो अब पूरी हो ही गई, आनंद लीजिए। और वास्तव में श्री राम लला जी तो राम लला जी ही है, और वो पाँच साल के बालक विग्रह के रूप में क्यों बने, ये एक बड़ा विचारणीय प्रश्न है। यदि आपको इसका उत्तर सटीक आ रहा हो तो कृपया हमारे चैनल पर कमेंट करके हमें बताइए, जिससे हम कई लोगों की जिज्ञासा भी पूर्ण कर सकें। इसके बारे में भी कई विदेश से, कई देश से कई लोगों ने प्रश्न किए हैं कि भगवान रामलला जी की मूर्ति विग्रह का जो स्वरूप है वो पाँच वर्ष का क्यों रखा गया। तो चलिए, हार जीत लगी ही रहती है, जो जीता वही सिकंदर, ये कहावत है। जो जो जीता वही चंद्र गुप्त मौर्य। जय हो भारत, जय हो भारत, जय हिंद, जय हिंद। और भी समीक्षा होती रहेगी। और अब भाई बेल आइकन की बटन जरूर दबा दीजिए और जिससे नोटिफिकेशन तुरंत पहुंचे। आज विश्व पर्यावरण दिवस है, उसके लिए हमने एक अलग से ब्लॉग बनाया है, उसको भी सुनिए, क्योंकि उसमें पूरे विश्व की स्थिति को हमने बताया है कि विश्व में मरुस्थल किस तरह से बढ़ रहे हैं, रेगिस्तान किस तरह से बढ़ रहे हैं। क्योंकि 2024 का जो आइकॉन, उसमें जो टास्क दिया गया है वो मरुस्थल का रोकने का टास्क दिया गया है। क्या दुनिया के किसी वैज्ञानिक, किसी वैज्ञानिक ने, किसी विज्ञान ने या किसी वैज्ञानिक ने आज तक एक फीट जमीन बिगर रसायन पदार्थों के उर्वरक बनाई है, उसका पीएच उच्च किया है? अगर किया है तो उन वैज्ञानिक साहब का कृपया हमें नाम बता दें और या हमारी उनसे वार्ता करा दें। और हमारे पास एक ऐसा उपाय है जिससे एक फीट ज़मीन उर्वरक हो सकती है हमेशा हमेशा के लिए। तो पर्यावरण दिवस पर सबको हार्दिक शुभकामनाएं। एक वृक्ष अगर न लगाया हो तो अवश्य लगाइए। जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद।